हिमाचल में LOKSABHA चुनावों में हार झेल रही CONGRESS पार्टी अब मंथन कर रही है और राहुल गांधी जो हैं जिस तरह से इस्तीफा दे रहे हैं, हिमाचल में भी अब CONGRESS जो है इस चीज़ को लेकर मंथन कर रही है कि क्या कुछ किया जाना बाकी है। सिंगल लाइन प्रस्ताव जो है आज प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में आज किया गया है। ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कुलदीप राठौर जी, जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं प्रदेश CONGRESS के। सर, स्वागत है आपका जनता टीवी में।
जी धन्यवाद।
आज आपने बैठक की है, क्या प्रस्ताव पारित किया गया है?
देखिए, आज हमारी प्रदेश CONGRESS कमेटी की कार्यकारिणी की बैठक हुई। इस बैठक में विशेष तौर पे हमारे पूर्व मुख्यमंत्री श्री वीरभद्र सिंह जी और नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री जी भी मौजूद थे। हमने निवेदन किया है प्रस्ताव के माध्यम से अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री राहुल गांधी जी से, जो उन्होंने CONGRESS कार्य समिति के सम्मुख अपने इस्तीफे की पेशकश की है कि वो अपना फैसला वापस लें और फिर से जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में CONGRESS पार्टी को आगे मजबूती से बढ़ाएं, क्योंकि आने वाला जो समय वो CONGRESS पार्टी का है।
हाँ, क्या लगता है आपको इस हार के ऊपर अब क्या कुछ मंथन किए जाने की ज़रूरत है? क्या कुछ समीक्षा इस चीज़ को लेकर भी कुछ बैठक में आज कुछ चर्चा हुई है?
देखिए, आज की हमारी बैठक का एकमात्र एजेंडा जो है राहुल जी, गांधी जी के त्याग पत्र को लेके था। उसके बाद जब स्थिति सामान्य होगी राष्ट्रीय स्तर पे, हम प्रदेश में जो है बैठक करेंगे, विस्तृत रूप से जो है हम चर्चा करेंगे, अपने पार्टी प्रत्याशियों से चर्चा करेंगे, क्योंकि ये हार जो है अप्रत्याशित हार हुई है और बहुत सारी जगह पे तरह तरह के संदेह व्यक्त किए जा रहे हैं, लेकिन आज हमने जो है इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं की है।
ईवीएम के ऊपर भी आप कुछ सवाल उठा रहे हैं कि ईवीएम में गड़बड़ी है।
देखिए, अभी हमारा जो प्रमुख उद्देश्य था वो हमारा सिर्फ राहुल गांधी जी जी से निवेदन करना था प्रस्ताव के माध्यम से, वो हमने किया। भविष्य में हम जो है तमाम जो ये संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं उस पर हम चर्चा करेंगे।
लेकिन ईवीएम के ऊपर जो है अब वरिष्ठ नेता जो हैं, जो वीरभद्र सिंह हैं, वो लगातार सवाल उठा रहे हैं। आपने भी बात की कि गड़बड़ी जो है वो घोटाला इसमें हुआ है ईवीएम को लेकर। क्या आपको लगता है, क्योंकि मजबूती की आप बात कर रहे हैं कि CONGRESS पार्टी बहुत सारी जगहों पे यहाँ पर हिमाचल में ही मजबूत थी और अब उनको जो है वो बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा।
मैं श्री वीरभद्र सिंह जी के विचारों से सहमत हूँ, लेकिन इसकी जो विस्तृत रूप से चर्चा जो है हम, क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं, आप आने वाले समय में देखेंगे कि बहुत सारी बातें निकल के आएंगी और देश की जनता को जो है तस्वीर सामने आएगी कि क्या कुछ जो है घोटाला हुआ है।
कुलदीप जी, सवाल ये है कि आप प्रदेश की अध्यक्षता कर रहे हैं, अध्यक्ष हैं आप CONGRESS पार्टी के हिमाचल में, तो एक सवाल ये भी है कि क्या CONGRESS में दो अध्यक्ष हैं, ऐसी बातें निकल कर सामने आ रही हैं, आपका जो बात है वो नहीं सुन रहे हैं कुछ लोग हैं पार्टी में। हम बात कर रहे हैं ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू की। सुक्खू ने एक पत्र लिखा है, काफ़ी चर्चा का विषय है आज के समय में कि पत्र में क्या लिखा है, बहुत सारे विधायकों का उसमें नाम है, कुछ एक वरिष्ठ नेता हैं, उस पत्र में उनका भी समर्थन है, वो ऐसी कुछ बात कर रहे हैं, क्या पूरा मामला क्या है, आपके संज्ञान में क्या है?
देखिए, मेरी उनसे बात हुई, उन्होंने मुझे ये कहा कि मैंने व्यक्तिगत तौर पे ये पत्र लिखा है और अब जिन लोगों के उन में नाम शामिल है वो आप उनसे पूछ सकते हैं कि क्या उन उन्होंने इस पत्र की अनुमति दी थी। इसलिए मैं इस विवाद पे नहीं पड़ना चाहता। जब संगठन के बारे में आगे चर्चा होगी तो हम इन चीज़ों को ध्यान में रख के काम करेंगे।
कुलदीप जी, मेरा आखिरी सवाल, मैं फिर से यही पूछ रहा हूँ कि क्या सुखविंदर सिंह सुक्खू इस तरह से पत्र लिख सकते हैं, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि पत्र लिखना एक अनुशासनहीनता के दायरे के बाहर आता है, तो किस तरह से आप देख रहे हैं उनके इस पत्र को और समर्थन को जो कि आपसे बिना पूछे जो है ये पत्र लिखे जा रहे हैं डायरेक्ट हाईकमान को?
देखिए, मैं मेरा जो एजेंडा आज का था वो प्रस्ताव था, हमने आज प्रस्ताव पारित करके भेज दिया। इससे ज़्यादा मैं अभी कुछ सोच नहीं रहा हूँ। आगे जब भी कोई स्थिति होगी सारी मेरे संज्ञान में, उसको हम उस ढंग से निपटेंगे।
अगर किसी तरह से कुछ अनुशासनहीनता पाई जाती है तो क्या कार्रवाई जो है वो इस पर हो सकती है?
देखिए, पार्टी से बड़ा कोई नहीं, पार्टी से बड़ा कोई नहीं, कोई भी व्यक्ति हो संगठन से बड़ा नहीं है। और अगर कहीं भी लगेगा कि इस तरह की कोई गलत बात हुई, चाहे बड़ा सा बड़ा व्यक्ति हो, मैं खुद एक अनुशासित व्यक्ति हूँ और मैं किसी भी स्तर पे अनुशासनहीनता नहीं बर्दाश्त करूँगा।
चलिए, आपसे बातचीत करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे कुलदीप सिंह राठौर, प्रदेश अध्यक्ष, जो कि साफ तौर पर कह रहे हैं कि अनुशासनहीनता जो है वो पार्टी में बर्दाश्त नहीं होगी। इसके अलावा हार के ऊपर जो है वो मंथन और चिंतन जो है वो यहाँ पर किया जा रहा है। वरिष्ठ नेताओं के साथ जो है वो इस कार्यकारिणी की बैठक में भी कई तरह की बातें जो है वो निकलकर सामने आई हैं। अपने सहयोगी गजेंद्र के साथ विकास शर्मा, जनता टीवी, शिमला।